तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये है क्रिकेट का क्रेज़, ये देखिए कोई इधर कोई उधर। और ये देखिए अपनी पोजीशन आपको दिखाती हूँ। जो मेरा इंडक्शन जो है ना वहाँ लगा हुआ रहता था, आज मैंने इसको यहाँ वाले पॉइंट पे लगा दिया है। अभी मैंने फ़िलहाल फ्रिज जो है उसको बंद कर दिया, क्योंकि फिर यहाँ से ना मुझे बाहर सीधा टीवी दिख रहा है, मैच भी नहीं छूटना चाहिए ना, और फ़ोन पे ना वो मज़ा नहीं आता जो टीवी में देखने से मज़ा आता है। तो चलिए मुझे बनाना है यहाँ पे हलवा। ये यहाँ पे सूजी का हलवा, और यहाँ पे मैं कुछ बादाम जो है उनको काट रही हूँ, और ये सूजी का हलवा मैं यहाँ पे बनाऊँगी। अभी मैंने तेल जो है ना वो गर्म करने के लिए रखा है। तो फ्रेंड्स इतना इंटरेस्टिंग मैच चल रहा है ना कि मेरा मन ही नहीं लग रहा अंदर। अभी देखिए तीसरी विकेट जो है वो इंडिया ने ले ली है। चलो जीत हार जो है ना वो तो एक बनी हुई है कि जब दो टीमें खेलेंगी तो एक हारेगी एक जीतेगी, लेकिन जितना लक्ष्य जो है ना भारत ने दिया है उसमें भी वो खरी टक्कर दे सकता है।
मेरी शक्ल मत दिखाओ।
देखो ऑस्ट्रेलिया को ना तीन विकेटें इनकी भी चलेगी, पर स्कोर बहुत ही कम है, तीन सौ के लगभग होता ना अगर तो बहुत रोमांचक मैच होता, लेकिन who knows कि क्या हो जाए, है ना। तो चलिए अभी देखते हैं क्या होता है, और मैं फटाफट से हलवा बना लेती हूँ यहाँ पे।
दो सौ का है।
ये यहाँ पे मेरी कढ़ाई कब से गर्म होगी। तो हेलो एवरीवन, जय सिया राम जी, जय माता दी सबको। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि सभी बहुत अच्छे से होंगे। मैं भी ठीक हूँ, घर पे सभी ठीक हैं। और आप सोच रहे होंगे कि ये मैच, तो ये जी <laughs> मैच वाले दिन का ही व्लॉग है। सच में आप सोचेंगे कि इतना पुराना व्लॉग जो है वो क्यों शेयर कर रहे। तो मेरे पास ये ही वीडियो थी, आ, मतलब क्लिप ली हुई मैंने। आजकल बहुत ज़्यादा बिज़ी हूँ और मतलब बस आपको बता नहीं सकती, कुछ बच्चों के एग्ज़ाम भी चल रहे हैं और घर के भी बहुत सारे काम हैं, तो कुछ और केक के ऑर्डर होते हैं ना जब, तो मैं कुछ और कैप्चर कर ही नहीं पाती। मेरे फ़ोन में ना इतनी स्पेस ही नहीं है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि इसमें क्यों इतनी ज़्यादा स्पेस घेर ली है किस चीज़ ने। बहुत ज़्यादा वीडियोज़ भी नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत अगर व्लॉग बनाती हूँ ना तो इसकी स्पेस फुल हो जाती है। मुझे इसको अच्छे से चेक करना पड़ेगा कि कहाँ इसमें क्या गड़बड़ हुई भी है। कई बार क्या होता है ना कि वायरस आ जाता है ना फ़ोन में, तो उस वजह से भी फ़ोन में स्पेस फुल हो जाती है बहुत ही जल्दी। तो यहाँ पे मैंने देखिए रिफाइंड जो है ना वो अभी निका, नया निकाला था और इसमें थोड़ा बहुत जो भी बचा था वो मैं डाल रही हूँ, क्योंकि ये हर कहीं पे गिरता है ना, और फिर टाइल पे जब ये गिरता है इसकी बूंदें ना कहीं पे भी बच्चे इधर उधर फेंक देते हैं। मैं तो जैसे रखती हूँ तो टिकाने पे ही रखती हूँ, लेकिन बच्चे इधर उधर फेंक देते हैं ना, तो फिर क्या होता है कि ये फिसलते बहुत बुरे हैं इसके ऊपर से अगर कहीं भी गिर जाता है। तो मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने डाल दिया। रिफाइंड का नहीं इतना कोई भी इशू होता कि कच्चा पक्का, मतलब इसकी स्मेल तो नहीं आती है।
और साथ ही में मैं यहाँ पे मैच का आनंद भी ले रही थी, लेकिन मैच तो भाई मतलब ये जो मेरा पिछला व्लॉग है ना उसी का ही आधा पार्ट है ये। तो जितना जितना आपके साथ मैं वीडियो एडिट करके शेयर कर पा रही हूँ उतना आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सूजी का हलवा जो है ना वैसे तो दूध में भिगोया हुआ बहुत टेस्टी बनता है, लेकिन इतना टाइम नहीं था कि मैं पहले दूध में भिगोती इसको, तो मैंने इसमें ना मतलब दूध बाद में डालूँगी। बहुत टेस्टी बनता है जब हम सूजी को दूध में भिगोते हैं ना और फिर उसको भूनते हैं घी के साथ या फिर रिफाइंड ऑयल के साथ, बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से। और बहुत टाइम बहुत ज़्यादा चला जाता है इसमें, मतलब अगर नॉर्मल हलवे को आधा घंटा लगता है ना तो वो दूध वाला उसको दो घंटे लग जाएंगे, लेकिन चीज़ बहुत अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी बनता है। ये देखिए यहाँ पे मैं इसको भून रही हूँ, थोड़ी-थोड़ी ये भून चुकी है। देखिए ऑयल जो है ना वो थोड़ा सा जैसे बोलते हैं ना फूल फूल के थोड़ा छोड़ देती है सूजी, वो थोड़ा-थोड़ा शुरू कर दिया है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनी है अभी, तो इसको थोड़ा और भूनना मुझे पड़ेगा। तो सर चलिए चाशनी जो है ना वो भी मैं लगा देती हूँ इसके लिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने चाशनी लगाई हुई है। तो यहाँ पे मैंने अंदाज़े से ही ली थी सूजी भी, और यहाँ पे एक कटोरी मतलब से थोड़ी सी ज़्यादा, डेढ़ की कटोरी मैंने यहाँ पे चीनी जो है वो इसमें घोल दी है। तो अभी जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी मैंने इसमें डाल दिए। अभी आप देख सकते हैं कि सूजी का जो एक घोल है ना, मिक्सचर कितना पतला सा हो गया है, मतलब सूजी जो है वो लगभग पक चुकी है हल्की हल्की। और ये ना वीडियो में नहीं दिख रही है, यहाँ पे <laughs> वीडियो में ज़्यादा सफ़ेद ही दिख रही है ये। तो यहाँ पे जो ये ड्राई फ्रूट्स जो है अच्छे से भुन गए थे, तो मैं इसको थोड़ी सी चाशनी जो है वो इसमें डालने लग गई थी। और उतने में मेरी देवरानी जो है वो भी आ गए थे, हमारे पड़ोसी ना। तो आज हमारे घर में बर्थडे था, तो यहाँ पे इनको भी हमने बुलाया हुआ था और इसलिए ये बोले थे कि दीदी आप ये डालो, चाशनी डालो, मैं हिलाती हूँ इसको। और ये सिलिकॉन स्पैचुला जो है ना ये बहुत ही अच्छे होते हैं, आप, आपने कुछ भी मीठा वगैरह बनाना हो ना तो उसके लिए भी बहुत अच्छे से यूज़ हो जाते हैं। मैं तो मतलब ज़्यादातर केक के लिए ही यूज़ करती हूँ, लेकिन इसके लिए भी अच्छे रहते हैं, कुछ भी मीठा वगैरह बनाना होता है अगर तो।
बहुत ऊपर ये देखिए इस तरह की होती है हमारी घासनियाँ। तो गुड आफ्टरनून एवरीवन, जय सिया राम जी, राधे कृष्णा जी सबको। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि सभी बहुत अच्छे से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और आज है जी वीरवार, साथ ही है आज देव प्रबोधनी एकादशी, मतलब देवउठनी एकादशी। और हमारे आज देवउठन होता है, जो भी हमारे कुल इष्ट हैं उनके मंदिरों में लोग जाते हैं, सब लोग जाते हैं, हमारे घर से भी गए हैं। और हम लगे हैं अभी फ़िलहाल घास काटने के लिए। और ये देखिए मैं जा रही हूँ खाना लेके, तो सिर्फ दो लोग ही हैं वो लगे हुए हैं घास काटने। मैं घर का काम जो है सारा करके आई हूँ अभी, और अभी मुझे खाना देना है उनको, थोड़ा सा घास काटूंगी, फिर मुझे घर आना है, गाय को खिलाने के लिए भी घास लेके आना है। तो चलिए चलते हैं, बहुत ज़्यादा चढ़ाई है, हम पहाड़ों में रहने वाले लोग ना हाँ खासकर जब ये जो हमारी घास है उसे घास लग जाता है, बहुत स्ट्रगल होता है हमारी लाइफ में। तो जब मैं नीचे से चली ना, मैंने हमेशा देखा है कि पहाड़ी लोग जो है ना हाँ काफ़ी कुछ सिखाते हैं हमें। मतलब हम लोग कैसे, अभी आपको बताती हूँ। जब हम चढ़ाई को चढ़ते हैं ना, अगर हम बहुत तेज़ी से आ रहे होंगे ऐसे देखते हुए, ऐसे कि डेस्टिनेशन को देख रहे हैं, मान लो मुझे वहाँ पहुँचना है दूर पहाड़ी पे, तो अगर आप ऐसे करके चलोगे ना तो आप बहुत जल्दी थक जाओगे, आपका मन हार जाएगा, आप नहीं पहुँच पाओगे। और अगर आप चाहते हैं धीरे धीरे स्लोली स्टडीली सिर झुका के सिर्फ रास्ते को देखिए ध्यान से, इस तरीके से रास्ता देखते हुए, तो कब आप अपनी मंजिल पे पहुंच जाएंगे ना आपको पता भी नहीं चलेगा। जी हाँ, मतलब ये है कि ज़िंदगी में भी ना हम अगर हम सर उठा के बड़ी तेज़ी से जा रहे हैं, कोई भी काम हो सकता है वो, कुछ भी हम सीख सकते हैं, बहुत तेज़ी से जा रहे हैं, बहुत सर उठा के अभिमान से, तो वो हम उठते नहीं हैं, वो हम नीचे की ओर आ रहे होते हैं असल में। जी हाँ, और अगर हम कुछ भी सीख रहे हैं, लर्निंग हमारे अंदर है क्वालिटी, तो हम हमेशा लर्न करेंगे जिनसे, हमेशा सिर झुका झुका कर और धीरे धीरे आराम से, slow and steady win the race कहते हैं ना, वैसे ही। तो ये जो रूल है ना, मतलब हमारा पहाड़ियों का, ये ज़िंदगी में भी अप्लाई होता है हर जगह, क्योंकि सिर झुकाकर अगर हम सीखते हैं तो हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, अगर हम घमंड से कुछ सीखना चाहें तो हम कुछ भी नहीं सीख सकते। तो चलिए, मेरी मंजिल जो है फ़िलहाल थोड़ी दूर है, अभी वहाँ पहुँचती हूँ, उसके बाद वहाँ का नज़ारा आपको दिखाऊंगी। चलिए।
तो ये देखिए दो लोग लगे हुए थे यहाँ पे घास काटने के लिए। एक हमने दिहाड़ी पे लगाए थे अंकल, और एक हमारे जैसे गांव में बुआरे आते हैं ना, ऐसे एक आंटी जो है वो बुआरे भी आए थे। तो मैं घर का काम करके पशुओं को पानी वगैरह पिला के आ गई थी यहाँ पे इनको खाना लेकर, और शाम तक मुझे भी यहाँ पे घास ही काटना था अभी, तो घास काटेंगे। और फिर शाम को आजकल पाँच बजे ही अंधेरा हो जाता है, तो बस पाँच बजे तक ही काटते हैं, उसके बाद हम घर आ गए थे।
पहुँची हूँ।
और घर में आके खाना वगैरह बनाया, ओबरे का काम किया, और उसके बाद मेरे पास था एक केक का ऑर्डर, तो वो मैंने पहले बेक किया स्पॉन्ज, और उसके बाद यहाँ पे देखिए आइसिंग जो है उसकी वो शुरू कर रही हूँ मैं। तो इसकी पूरी वीडियो जो है वो मेरे केक वाले चैनल पे आएगी, आप लोग ज़रूर देखिएगा। आज की वीडियो का एंड भी मैं यहीं कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ व्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा होगा। छोटा सा ही व्लॉग था, कुछ इतना खास था नहीं, लेकिन वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए कोई बात नहीं, आज की वीडियो में तो इतना ही है। मिलूंगी आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए खाते पीते रहिए, मस्त रहिए। जय सिया राम।